दोस्तों, जानेंगे आज की इस नई वीडियो में जो कॉलेज व यूनिवर्सिटी के जो छात्र हैं उनके लिए जो आज की सबसे बड़ी लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रही है उसके बारे में डे बाय डे बाय आपको हम अपडेट प्रोवाइड ही करते हैं। आप सभी को मालूम है कि आज भी छात्रों के लिए जो ज़रूरी अपडेट आए हम आपको बताएंगे, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखते रहिए जिससे आप लोगों को सही जानकारी मिल सके। इस वीडियो में दो तीन बड़ी अपडेट हैं, अलग अलग यूनिवर्सिटी से अलग अलग छात्रों के लिए है, तो ध्यान समझिएगा और आप भी अपनी यूनिवर्सिटी के नाम कमेंट में लिखिएगा, आपकी यूनिवर्सिटी कोई अपडेट आएगी तो आप तक प्रोवाइड कर दी जाएगी। ये सबसे पहली जो फर्स्ट अपडेट देखते हैं उस, उसके बाद हम देखेंगे सेकेंड और थर्ड। लिखा है कि बी आर ए बिहार विश्वविद्यालय इस महीने के अंत तक शुरू हो सकते हैं विश्वविद्यालय की लंबित परीक्षाएं। ये आज की लेटेस्ट अपडेट है, ठीक है। हम आपको प्रूफ भी देंगे, सारी जानकारी भी देंगे, बस आपको ध्यान से समझना है। तो बिहार के जितने भी यूनिवर्सिटी के जो छात्र हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। यहाँ पर लिखा है कि विश्वविद्यालय के प्रतिकुलपति प्रोफेसर रविंद्र कुमार ने बताया कि लंबित परीक्षाएँ, जो परीक्षाएँ बाकी हैं, उसमें लिखा है कि कैलेंडर तैयार कर लिया गया है, उसके लिए कुलपति मुख्यालय में आते हैं तो उनके साथ बैठक कर इसे इसे जारी कर दिया जाएगा। जो परीक्षाएं जरूरी हैं कोरोना से बचाव के नियमों का पालन करते हुए शीघ्र आयोजित किया जाएगा। तो जो बिहार में जितने भी यूनिवर्सिटी है, जितने भी कॉलेज हैं, उन छात्रों के लिए तो खासकर अपडेट है। जो परीक्षाएं कोविड की वजह से नहीं हो पाई थी वो परीक्षाएं अब इस मंथ के लास्ट से शुरू हो सकती हैं। अगर इसको आपको अधिक डिटेल में जानना है तो ये पूरी न्यूज़ है, पूरा खर्रा है, तो मैं इसे आप तक इस छोटी सी वीडियो में नहीं इंक्लूड कर सकता हूं। तो ये छोटी सी, ये जो पूरा खर्रा है मैं आप लोगों को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल पर डाल दूंगा, तो आप लोग आराम से डिटेल में पढ़ लीजिएगा किन छात्रों की परीक्षाएँ होंगी, किन की नहीं होंगी और कब होंगी और कैसे होंगी, ये सारी जानकारी आपको उसमें मिल जाएगी, ठीक है। Telegram चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। बात करते हैं अगली बड़ी अपडेट की। तो दोस्तों अगली बड़ी अपडेट आ रही, लगातार जो छात्र हैं उनकी जो फीस है उसको लेकर सबसे बड़ी खबर निकल के आ रही है, लगातार हम आपको दिखाते चल रहे हैं। दोस्तों यहाँ पर लिखा है कि हमारा संघर्ष है कि बीकानेर संभाग के छात्र छात्राओं को उनका हक दिलाने के लिए। ये बात कर रहे हैं कि जो कि छात्र नेता है रामनिवास गोकना जी, ये बोल रहे हैं कि जिन छात्रों की जो है परीक्षाएँ नहीं हुई हैं या फिर उन्हें परीक्षा में नहीं शामिल किया गया था कोविड की वजह से, परीक्षाएं नहीं कराई हैं सरकार ने, तो उस चीज़ की फ़ीस ना ली जाए, इसके लिए बहुत बड़ा हंगामा हो रहा है। अगर आपको देखना है तो Telegram चैनल पर मैं वीडियो छोटी सी डाल दूंगा, तो आप लोग देख लीजिए छात्र नेता और छात्रों संघ कितना बड़ा हंगामा क्रिएट कर रहे हैं कि किसी भी हाल हाल में जो फीस ली गई उसे वापस की जाए। यहाँ पर लिखा छा परीक्षा नहीं तो फीस नहीं, छात्र इंकलाब बीकानेर अभी तो ली अंगड़ाई आगे और लड़ाई है। तो जितने भी राजस्थान के जितने भी यूनिवर्सिटी हैं, जितने भी कॉलेज हैं, उनके लिए तो खास कर इम्पॉर्टेंट है। तो वहाँ पर फीस वापसी होने की पूरी संभावना, क्योंकि लगातार जो छात्र नेता हैं वो वापस करने की मांग कर रहे हैं, ठीक है। और इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट हम आपको टाइम टू टाइम प्रोवाइड करते रहेंगे, इसलिए आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। आपका कोई क्वेश्चन है, कोई कमेंट कमेंट करके पूछ सकते हैं। Telegram चैनल का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर आपको पल पल की अपडेट मिलती रहती है। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।